अगर आप लोग BSNL किसम इस्तमाल कर रहे हैं तो यहां पर BSNL ने एक जो गाइडलाइन है उसको जारी कर दिया है हाला कि उसकी जो डेट थी वो 30 सितंबर थी लेकिन उसको यहां पर बढ़ा करके अभी यहां पर उसको 30 अक्टूबर तक कर दिया गया है BSNL की वो कौन सी गाइडलाइन है क्या हम लोगों को उस गाइडलाइन को फॉलो करना है या नहीं करना है सारी जानकारी मैं आपको आज इस वीडियो में पताने वाला हूँ आप लोगों को पताऊगा आज की डेट में जितनी भी टेलिकॉम कंपनी है यहां पर हमें 5G प्रोवाइड करा रही है वहीं देखा जाए बोड़ा है वह 4G पर काम कर रही है और जो BSNL है वह आज की डेट में भी 3G पर काम कर रही है उसी को देखते हुए BSNL का कहना है कि पिशाका पटनम में यहां पर जो 4G services है वो उसको start कर दिया है तो वहां पर उन्होंने इस चीज को notice किया वहां पर उन्होंने पताया कि जो लोग है वो अभी भी 2G, 3G SIM यहां पर इस्तमाल कर रही थे 4G आने के बाद भी उनके mobile में 2G और 3G जो speed है वो यहां पर उनको मिल लोगों को क्या था अपनी SIM में उसको उन्होंने अपडेट किया फिर उनकी जो speed है वो यहां पर 4G आना शुरूप हो गई इसी को देखते हुए BSNL कह रही है कि जितने भी लोग BSNL की SIM को इस्तमाल कर रहे हैं उनको यहां पर डिजिटल जो KYC है वो कराना कंपलसर ही है डिजिटल KYC का मतलब यह है जिन लोगों ने अपनी SIM पेपर फॉर्म से ली थी तेक वैसे तो जास्तार सब लोगों की KYC हो चुकी है लेकिन फिर भ किसी भी नजदीक में BSNL स्टोर से करा सकते हैं जहां पे आप लोगों को SIM मिलती है यह जो दुकान वाले हैं वहां से आप करा सकते हैं फ्री में यहां पे जो SIM है वो आपकी KYC की जारी है इसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ रहा है जब आपकी KYC हो जा आने वाले टाइम में BSNL जल्द ही 4G को लॉंच कर देगा फिर आप लोग जब 4G को इस्तमाल करेंगे तो आपकी जो स्पीड है वो 2G 3G आएगी अगर आप अपनी SIM को अपग्रेड कर लेंगे 4G में तो आपका प्रॉपर जो 4G की स्पीड है वो आपको मिलने वाले हैं वै BSNL क्यों बोल रहा है 2G 3G SIM को 4G में कराने के लिए जैसा कि मैंने आपको बदाया विशागा पटनम में इन्होंने 4G सर्विस है उसको स्टार्ट कर दिया है वहां पे कुछ लोग 2G 3G SIM में 4G को इस्तमाल कर रहे थे तो वह वहां पे उसको नहीं कर पा रहे थे तो उन्हों उनकी जो 4G स्पीड है वो उनको यहां पे बिलना स्टार्ट हो चुकी थी इसी को देखते हुए कंपनी यहां पर बोल रही है कि आप भी अपनी SIM में उसको फ्री में अग्रेट करा लिजिए 4G में जैसे ही 4G आएगा फिर आपको वहां पे प्रॉब्लम नहीं होगी आप ब नखी गई है पहले 30 सितंबर थी और अगर आपकी 2G 3G SIM है तो आप उसको 4G में अप्ग्रेट करा लिजिए फ्री में हो रही है इसके लिए आपको अलग से कोई भी पैसा नहीं देना पड़ रहा है देखे बीसनेल की जो काड़ लाइन थी मैंने आपको बता दिया है अब आपके उपर है आप उसको अप्गेट करना चाते हैं या नहीं करना चाते हैं वो आपके मर्जी है वैसे फ्री में यहां पर आपकी जो 2G 3G SIM है वो 4G में अपग्रेड हो रही है अगर वीडियो में आपको कुछ समझ में नहीं आ जा है आपको कुछ पोचना है तो आप हमे बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यबाद